जागे जागे अरुमा है जागे जागे हम ओ जागे जागे आहिस्ता आहिस्ता मिलते हैं दिल सुना 1990 और अरली 2000 के दौर में बॉलिवुड में चॉकलेटी बॉय और लवर बॉय के नाम से पॉपुलर हुए एक हैंडसम एक्टर जिनकी पहली फिल्म रिलीस होने के साथ ही हजारों लड़कियां इनके दिवानी हो गई थी और इनहीं के जैसे मासूम क्यूट बॉय फ्रेंड की चाहत रखने लगी थी इन्होंने अपने दमदार अभिने का लोहा मनवा कर एक फाइनेस्ट और ब्रिलियंट एक्टर की पहचान बनाई और जदतर क्लासिक हिंदी फिल्मों का ही हिस्सा रहे समय के साथ इन्होंने अपनी सौफ्ट आशिक वाली इमिज को भी बदल डाला और रफ एंट टफ स्टाइल और एक्सपेरिमेंटल किरदारों से एक नई मजबूत पहचान बनाई लेकिन क्या आप जानते हैं कि इन्हें अपने खुबसूरत चेहरे की वजह से कई बार नुकसान भी जहिलना पड़ा और चॉकलेटी बॉय की इमिज की वजह से कई फिल्मों से हाथ धोना पड़ा क्या आप मानेंगे कि बेहत टैलेंटेड होने की बावजूद इन्हें जादतर साइड रोल ही मिलते रहे बॉलेवुड ने इन्हें कभी भी इनके काम का सही क्रेडिट नहीं दिया और ये एक अंडर रेटेड एक्टर बनकर रह गए और क्या आप यकीन करेंगे कि सिख धर्म का होने के बावजूद इन्होंने पगड़ी पहनने से इनकार कर दिया जिससे इनके घरवालों ने इनसे बात तक करने बंद कर दी तो कौन है ये एक्टर क्यों इन्हें बॉलिवुड में सही पहचान नहीं मिल सकी और आज ये क्या कर रहे हैं बताएंगे और भी बहुत कुछ आप बने रहिए हमारे साथ नमस्कार दोस्तों मैं हूँ श्वेता जया और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें दोस्तों आज के अपने शो में हम बात कर रहे हैं मुहबबतें फेम एक्टर जिम्मी शेरगिल की जिनने कई करदारों में कमाल करते हुए आपने देखा है तो आज बात करेंगे इनकी प्रोफेशनल और पॉसनल लाइफ की जिम्मी शेरगिल का जन 3rd December 1970 को उत्तर प्रदेश के गोरकपुर जिले के सरदार नगर में हुआ था ये वहां का एक नामी जमिनदार सिख परिवार था तब इनका नाम रखा गया जसजीत सिंग शेरगिल और निकनेम जिम्मी से घरवाले बुलाते थे इनके पिता का नाम सतेजीत सिंग शेरगिल था जो एक पैंटर थी तो वहीं जिम्मी के पापा की बुगा अमरिता शेरगिल एक फेमस भारतिय चित्रकार थी जिनका अपने जमाने में काफी नाम था जिम्मी की मम्मी का नाम बलराज कौर था जो एक ग्रहनी थी जिम्मी के एक भाई भी थे जिनका नाम अमन शेरगिल था जिम्मी ने पहले गोरकपुर के एक पबलिक स्कूल से पढ़ाई की फिर लखनव के सेंट फ्रांसिस कॉलेज में एडमिशन लिया लेकिन साल 1985 में ये पंजाब चले गए जहां इनका पुष्टैनी घर था वहाँ जिम्मी ने नाभा के पंजाब पबलिक स्कूल से पढ़ाई की फिर पंजाबी युनिवस्टी से बीकॉम ओनर्स किया दोस्तों बिताते हैं कि 18 साल की उम्र तक तो जिम्मी शेरगिल ने अपने धर्म के मुताबिक पगड़ी पहनी क्योंकि पहले इनका परिवार ऐसा चाहता था और बाद में छात्रा वास ना मिल पाने की वज़ए से इन्हें पगड़ी पहननी पड़ी लेकिन बाद में इन्होंने अपनी पगड़ी छोड़ दी और इस वज़़ से इनके परिवार के लोग इतने जादा नाराज हो गए कि एक साल तक इनसे बातचीत तक नहीं की पगड़ी ना पहनने की पीछे वज़़ सामने आई कि हॉस्टल में इन्हें जहां पगड़ी धोने और वेर करने में दिक्कत होती थी तो वहीं लंबे बालों की केर करने में भी समय लगता था जिसका आसर इनके स्टड़ी पर पढ़ता था खेर इसी दोरान 1989 में इनका एक रोड एक्सिडेंट हो गया जिसमें बुरी तरह से घायल हो गये फिर घरवालों की नराजगी कुछ कम हुई और पढ़ाई पुरी करके ये हॉस्टल से घर पहुँचे जिम्मे के पापा तब चाहते थे कि ये हायर एडूकेशन के लिए यूएस चले जाएं और वहां से एमबीए करके अपना करियर बनाएं लेकिन उसी दोरान इनके फूफा जी का मर्डर हो गया और ये अपनी बुआ के घर दिल्ली पहुँचे वहां अपनी बुआ के बेटे सुमिंदर सिंग के साथ इन्होंने कुछ वक्त बिताया और इसी दोरान इनके कजिन सुमिंदर ने इन्हें सलाह दी कि मॉडलिंग और एक्टिंग के फिल्ड में इन्हें अपना करियर बनाना चाहिए क्योंकि इनकी परसनालिटी बिहद अट्राक्टिव और चार्मिंग है और इनमें एक एक्टर के और भी कई गोण मौजूद है यहां तक कि उन्होंने जिम्मी के अंदर कॉन्फिदेंस भरने और इनके मम्मी पापा को कन्वेंस करने का भी काम किया जिम्मी के परिवार में पैसों की कोई कमी नहीं थी तो इनके पापा ने इन्हें इजास्त दे दी और फाइनली जिम्मी मुंबई पहुँचे यहां जिम्मी ने रोशन तनेजा स्कूल आफ एक्टिंग जोईन कर ली और अगले कुछ समय तक अभिने की बारेकियों को सीखने पर ध्यान लगाया यहां कुछ कोशिशों के बाद जिम्मी शेरगिल को एक फिल्म में छोटा सा रोल मिल गया यह फिल्म पंजाब के आतंकवाद पर आधारित थी जिसका नाम था माचिस दरसल फिल्म माचिस जब बननी शुरू हुई थी तो जिम्मी अपने एक दोस्त के साथ इस फिल्म के डिरेक्टर महान शक्सियत गुलजार सहब से मिलने पहुँचे और उनसे रिक्विस्ट की कि एक फिल्म में मुझे असिस्टेंट डिरेक्टर के तौर पर रख लीजिए जिससे मुझे फिल्म मेकिंग प्रॉसेस को समझने में हेल्प मिल जाएगी लेकिन गुलजार सहब को जिम्मी में एक एक्टर वाली संभावना नज़र आई और उन्होंने अपनी इस फिल्म में इन्हें एक प्रभावी किर्दार के लिए कास्ट कर लिया इत्तिफाक से इस किर्दार का नाम भी जिम्मी ही था इस तरह जिम्मी को अभिने के ट्षेत्र में ब्रेक मिल गया और वो भी गुलजार सहब के साथ साल 1996 में critically acclaimed film Marches release हुई और इसे दर्शकों का अच्छा response मिला फिल्म ने बॉक्स ओफिस पर ठीक ठाक बिजनिस किया और इंडस्ट्री के टॉप फिल्मेकर्स ने जिम्मी को नोटिस किया लेकिन फिर भी इस फिल्म के बाद लंबे समय तक जिम्मी को कोई और काम नहीं मिला और ये जगह जगह ओडिशन ही देते रहे लेकिन इस दोरान इनके घरवालों ने इनका खूब सपोर्ट किया और होसला बढ़ाया माचिस फिल्म की रिलीज के लगभग तीन साल बाद साल 1999 में इनको एक और फिल्म में काम करने का मौका मिला जो थी जहां तुम ले चलो लेकिन ये लो बजट फिल्म फ्लॉप रही और जिम्मी को निराशा ही हाथ लगी पर इसके कुछ समय बाद यश्राज बैनर से जिम्मी शेरगिल को एक दिन फोन आया और इन्हें आडिशन के लिए बुलाया गया कई राउंड के आडिशन हुए और फाइनली इन्हें मिली बड़े बैनर की फिल्म मुहबत है और साल 2000 में रिलीज हुई यही वो फिल्म रही जिससे जिम्मी शेरगिल घर घर में पहचाने जाने लगी वैसे तो इस मल्टी स्टारर फिल्म में अमिताअब बच्चन, शारुक खान और एश्वरियर राय जैसे बड़े स्टार्स काम कर रहे थे लिकिन फिर भी बाकी च्छ एक्टर्स के लिए भी पूरा स्कोप था और सभी को अपना टैलेंट दिखाने का मौका मिला आदेते चोपडा की इस फिल्म के रिलीस होने के बाद क्यूट से दिखने वाले जिम्मी शेरगिल लड़कियों के बीच चॉकलिटी बॉई और लवर बॉई के नाम से फेमस हो गए वैसे तो जिम्मी को करियर की शुरुआत में ही बड़े बड़े स्टार्स के साथ स्क्रीन शेयर करने का मौका मिला लेकिन साथ ही इन्हें चॉकलिटी बॉई वाले इमेज से नुकसान भी हुआ जिसकी चर्चा हम आगे करेंगे इसके बाद साल 2001 में जिम्मी की एक और फिल्म आई जिसमें ये सोलो हीरो थे और अमिशा पटेल इनके अपॉसिट हीरोईन थी ये फिल्म थी ये जिन्दगी का सफर हलाकि ये फिल्म बॉक्स आफिस पर चल नहीं सकी और इसका जिम्मी को कोई खास फाइदा भी नहीं हुआ लेकिन इसी दोरान साल 2002 में इन्हें ये श्राज बैनर की एक और फिल्म मिली मेरे यार की शादी है इसमें जिम्मी के अलावा एक और एक्टर उदै चोपड़ा भी थे और इसकी हिरोईन थी ट्यूलिप जोशी ये भी एक ट्रैंगल लव स्टूरी थी जिसमें जिम्मी के क्यूटनेस को खूब पसंद किया गया इस फिल्म के गाने भी सुपर हिट रहे और इससे भी जिम्मी के करियर को मजबूती मिली साल 2002 में ही इनकी अगली फिल्म आई दिल है तुम्हारा हलाकि इस फिल्म में भी दो एक्टर्स और दो एक्टर्स थी और ये भी एक लव स्टूरी फिल्म थी लेकिन अब तक जैसे एक लवर बॉय का ही किरदार होने के बावजूद जिम्मी ने इसमें अपने अभिने का कमाल दिखाया और लीड एक्टर अरजुन रामपाल पर भारी पड़े इसी साल इनकी एक और फिल्म रिलीज हुई दिल विल प्यार व्यार जिसमें धेट सारे एक्टर्स की भरमार थी इस फिल्म में 16 रेमिक्स गाने थे जो ओल्ड सॉंग्स को ही तोड मरोड कर बनाए गए थे और फिल्म की कहानी में भी कोई खास दम नहीं था इस साल जिम्मी की चौथी रिलीज्ट फिल्म रही कहता है दिल बार बार जिसमें ये सोलो हीरो थे ये भी एक रोमैंटिक लव स्टोरी फिल्म थी जिसमें किम शर्मा के साथ इनकी जोड़ी थी लेकिन ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई जिम्मी शेर्गिल को अब तक ये बात समझ में आने लगी थी कि मुहब्बतें फिल्म से इनके चौकलेटी लवर बॉय की जो इमिज बनी हुई है ये नहीं तूटने वाली और इस तरह ये टाइप कास्ट होकर रह जाएंगे इसी के बाद जिम्मी ने फैसला किया कि ये कुछ अलग हटकर रोल ट्राइ करेंगे और इसके लिए इन्हें छोटे मोटे या साइड रोल भी करने पड़ें तो भी पीछे नहीं हटेंगे इसी के बाद जिम्मी ने ऐसी दो फिल्में साइन की जिन में इनका टिपिकल लवर का रोल नहीं था और किरदारों में वेराइटी थी इनमें से एक फिल्म थी हासिल जो साल 2003 में रिलीज हुई तुमने वो हासिल करने की कोशिश की जिसके तुम काबिल नहीं हो समझे अधारित इस फिल्म में जिम्मी ने एक स्टूडेंट लीडर का किरदार निभाया और अपनी पुरानी छवी को बदलने में काफी हद तक काम्याब भी रहे वैसे तो इस फिल्म की लाइम लाइट इर्फान खान ले गए लेकिन फिर भी जिम्मी के अभिने की भी तारीफ हुई और इन्होंने इस फिल्म से खुद को वो स्टाइल साबित करने में भी काम्याबी हसल की साल 2003 की ही इनकी एक और फिल्म रही मुन्ना भाई MBBS जिसमें इन्होंने एक कैंसर पीडित शक्स की भूमिका निभाई ये भी कुछ अलग हटकर किरदार था जो छोटा होने के बावजूद असरदार था और जिम्मी ने इसमें जान डाल दी इसमें संजेदत अर्शद वार्शी के साथ इनका एक गाना भी रहा जिसे खूब पसंद किया गया साल 2004 में जिम्मी शेरगिल तीन फिल्मों में नजर आए ये थी अगनी पंक, चरस और हम तुम हलाकि इन फिल्मों में जिम्मी या तो साइड रोल में थे या फिर कैमियो किया साल 2005 में जिम्मी की दो फिल्म में रिलीज हुई जिन में से एक थी सिलसिले जिसमें धेर सारे कलाकार थे और तीन अलग-अलग कहानियों में से जिम्मी की भी एक कहानी थी तो वहीं दूसरी फिल्म रही यहां जिसमें ये सोलो हीरो थे और मिनिशा लामबा इनके अपॉसिट हिरोईं थी हलाकि ये दोनों ही फिल्में नहीं चल पाएं और जिम्मी के करियर को इससे नुकसान ही हुआ इसके बाद साल 2006 में जिम्मी कई फिल्मों का हिसा रहे जैसे प्रतीक्षा, उमर, टॉम डिक एंट हैरी, यूं होता तो क्या होता, लगे रहो मुन्ना भाई, बस एक पल और रह गुजर लेकिन इन में से एक भी फिल्म ऐसी नहीं रही, जिसमें जिम्मी का कोई असरदार रोल रहा हो, या रहा भी तो वो फिल्म चली नहीं, इसलिए जिम्मी का ये साल सफलता के हिसाब से बेकार ही रहा तीन साल मुझे तो सारी जिंदगी इस वील्चेर में बिता नहीं पड़ेगी, मैं जानता हूँ कि गोली तुने जान बूच के नहीं चलाए थी, लेकिन उसका जिम्मेदार तो तू ही है ना साल दोहसार साथ में जिम्मी की कुल साथ फिल्में रिलीज हुई जू रही एक लविद दर रॉयल गार्ड, डेली हाइट्स, रकीब, विक्टूरिया नमबर टू-जिरो थी, छोडो नयार, दस कहानियां और स्ट्रेंजर्स इनमें से डेली हाइट्स को छोड़ कर एक भी ऐसे फिल्म नहीं थी, जिसमें जिम्मी सोलो हीरो हो, तो वहीं ये सभी मल्टी स्टारर फिल्में लगभग फ्लॉप ही रहे साल 2008 में जिम्मी शेरगिल दो फिल्मों का हिस्सा रहे, हस्ते हस्ते और अवेडनेस डे इनमें से अवेडनेस डे फिल्म तो सुपरेट रही और जिम्मी के किरदार को भी पसंद किया गया लेकिन ये बेहद छोटा रहा साल 2009 में जिम्मी की दो फिल्में आई बैचलर पार्टी और मरेगा साला ये दोनों फ्लॉप रही तो वही साल 2010 में इनकी दो फिल्में आई माई नेम इस खान और फ्लैट इसके बाद साल 2011 में जिम्मी तीन फिल्मों का हिसा रहे जिनमें से एक थी सुबर हिट फिल्म तनू विड्स मनो इस फिल्म में जिम्मी का किरदार इंटरेस्टिंग और दमदार था जिसे दर्शकों ने खूब पसंद किया इस किरदार ने जिम्मी को एक नई पहचान दी और वर्सटाइल एक्टर की छवी भी इस साल की जिम्मी की दूसरे फिल्म रही गेम जिसमें जिम्मी का समाने रोल रहा और तीसरी फिल्म रही साहब बीबी और गैंस्टर जिसमें गैंस्टर के रोल में जिम में च्छा गए साल 2012 में ये डैंजरस इश्क और शूबाइट में नज़राए लेकिन कुछ फाइदा नहीं हुआ इसके बाद साल 2013 में जिम में राजधानी एक्सप्रेस जो फ्लॉप रही, स्पेशल 26 जिसमें छोटा मगर दमदार अपेरेंस रहा, साहब बीवी और गैंस्टर रिटर्न्स जो सीक्वल थी और 4-2 का वन जिसमें जिम में पहली बार कॉमेडी करते नजर आए हलाकि इसी साल के फिल्म बुलिट राजा में भी इनके अभिने को पसंद किया गया साल 2014 में जिम में फगली, बैंक बैंक और डर एट दे मॉल फिल्मों में नजर आए साल 2015 में इनकी एक मल्टी स्टारर फिल्म युवा के अलावा तनू वेट्समनू रिटर्न्स भी रिलीज हुई जिसमें एक बार फिर से जिम में अच्छे दमदार रोल करते दिखे और इस फिल्म के लिए इन्हें बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का फिल्म फेर नॉमिनेशन भी मिला साल 2016 में जिम में की कुल आठ फिल्म में रिलीज हुई लेकिन अब तक ये जादतर फिल्मों में या तो साइड रोल करते नजर आ रहे थे या फिर कैम्यों में दिख रहे थे ये फिल्म में रही शौटकट सफारी, ट्राइफिक, शोरगुल, मदारी, हैपी भाग जाएगी, ये तो टूमच हो गया, दिल साला सन की और एनिमेटेड फिल्म महा युद्धा राम इतिहास जिर्फ वीरों का होता है, टायर कभी इतिहास नहीं गनाते जिम्मी साल 2017 में शुब मंगल सावधान और राची डायरीज में भी नजर आए, जिन में छोटे ही रोल रहे तो साल 2018 में मुक्के बाज, वीरे की वेडिंग, फेमस, सहा बेवी और गैंक्स्टर 3 और हैपी फिर भाग जाएगी में अभिने किया साल 2019 में जिम्मी कई फिल्मों का हिसा रहे जैसे देदे प्यार दे, फैमली ओफ ठाकुर गंज, जूटा कहीं का, जज्जमेंटल है क्या, पी से प्यार, एफ से फरार और पती पतनी और वो साल 2021 में जिम्मी एक एक्शन थ्रिलर फिल्म को लार बम में नजर आए, जिसमें ये सोलो हीरो थी, और ये फिल्म डिजनी हॉट स्टार के दिस्टिल प्लेट फॉर्म पर रिलीज हुई साल 2022 में जहां जिम्मी फिल्म डबल एक्सल में कैमियो करते नजर आए, तो वहीं साल 2030 यानि मौजूदा साल में इन्होंने ओपरेशन मेफेर नाम की थ्रिलर फिल्म में एक डिटेक्टिव का धमदार किरदार प्ले किया तो वहीं इसी साल जिम्मी की एक और फिल्म आजम भी रिलीज हुई, जिसमें इनके साथ अभी मन्यू सिंग भी एहम भूमिका में नजर आए इस फिल्म के प्रमोशन के लिए ये दोनों एक्टर्स कई मीडिया चैनलों पर इंटर्व्यू देते भी नजर आए आगे आने वाले साल 2024 की बात करें तो जिम्मी की दो फिल्मیں आने वाली हैं, जो हैं औरों में कहां दम था और मिस्टर आई इन हिंदी फिल्मों के अलावा साल 2005 से अब तक जिम्मी ने लगबक 16 पंजाबी फिल्मों में भी काम किया और इनमें से कई हिट भी नहीं साल 2005 में आई यारा नाल बहारा जिम्मी की पहली पंजाबी फिल्म रही जिसे बॉक्स ओफिस पर अच्छा रिस्पॉंस मिला और ये आज भी पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के टॉप एक्टर्स में से एक माने जाते हैं तो वहीं जिम्मी ने चार फिल्मों का प्रोडक्शन भी किया जिन में पंजाबी फिल्में भी शामिल रही इसके अलावा जिम्मी शेरगिल ने कई विब सिरीज में भी काम किया जिन में से खास रही रंगबास फिर से यूर आनर चूना और रनी थी इन में से रंगबास फिर से को दर्शकों का अच्छा रेस्पॉंस मिला और क्रिटिक्स की तारीफें भी तो ये हुई बात जिम्मी शेरगिल के फिल्मी सफर की चलिए बात करते हैं इनकी पॉसनल लाइफ की इनके अफेर्स और शादी की जिम्मी ने साल 2001 में अपने करियर की शुरुवात में ही दिल्ली की रहने वाली एक लड़की प्रियंका पुरी से शादी कर ली थी प्रियंका अपने पापा के साथ मिलकर इंटेरियर का बिजनेस संभालती थी और अपनी पहली फिल्म माचिस के रिलीस के बाद जब जिम्मी अपने कजिन से मिलने दिल्ली गए थे तो वहीं पहली बार इनकी मुलाकात एक शादी के दौरान प्रियंका से हुई थी जिम्मी और प्रियंका का एक बेटा हुआ जिसका नाम वीर रखा गया दोस्तों बॉलिवुड की कई बड़ी और खास फिल्मों में जिम्मी शेरगिल ने अपने अभिने से जबरदस्त चाप छोड़ी और अपने काम का लुहा मनवाया लेकिन फिर भी जो पॉपुलारिटी और स्टारडम इन्हें मिलना चाहिए था वो नहें मिल सका जान लेने वाली चीज है कोई दुलहन का गूंगट नहीं कि दो घंटे शायरी की और दो मिनुन बाकी काम समझे रहे हैं इसे ऐसे पड़ से चलाया जाता है हलाकि फिल्म समिच्शकों और एक्सपर्ट्स में भी इसे लेकर अलग-अलग राय रही और वो भी किसी एक नतीजे पर नहीं पहुंच सके कि जिम्मी के साथ ऐसा क्यों हुआ आपको इसके पीछे की वज़ग क्या लगती है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा दोस्तों जिम्मी ने जो फिल्में की उनमें से ज़ादातर में ऐसी स्टोरीज रही कि फिल्म की हिरोईन आखिर में इन्हें छोड़ कर चली जाती है मेरे यार की शादी है तनु विट्स मनू हैपी भाग जाएगी या दे दे प्यार दे सब की लगभग यही कहानी रही स्किल और हैंडसम लुक का भी दिवाना रहा और यही वजह रही कि लाख कोशिशों के बावजूद बॉलिवुड में ग्रूपिस्म करने वाले या नेपोटिस्म की दुकान चलाने वाले इन्हें इंडस्ट्री से बाहर नहीं कर पाए और इन्हें पिछले 25 सालों में कभी भी काम की कमी नहीं रही जिम्मी आज भी फिल्मों और वेब सिरीज की शूटिंग में बिजी रहते हैं और अपने काम से काम रखते हैं दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ी बात रही कि ऐसी चका चौद भरी दुनिया का हिस्सा होने के बावजूद कभी भी जिम्मी शेरि का नाम किसी को एक्ट्रिस या किसी भी और दूसरी लड़की के साथ नहीं जुड़ा और ना ही ये कभी किसी कंट्रूवर्सी का हिस्सा रहे इनकी साफ सुथरी छवी और डाउन टू अर्थ नेचर वाकई तमाम युवाओं के लिए इंस्पिरेशन है कि कैसे काजल की कोर् बचाया जा सकता है। जाते हैं जितने आज से 25 साल पहले दिखते थे। हम इनके आने वाले प्रोजेक्ट्स के लिए इन्हें धेर सारी शुपकामनाएं देते हैं। तो जिमी शेर्गिल की कौन से फिल्म, कौन सा किरदार या कौन सा गाना आपको सबसे ज़्यादा पसंद है कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईएगा। आगे किस फिल्मिक पॉस्टनाल्टी की जंदगी से आप रूबरू होना चाहते हैं ये भी लिखटा लिएगा। कुछ और नए किस्से कहानियों के साथ अगले एपिसोड में आपसे फिर होगी मुलाकार।